और चलो एक बार फाचो फोगे अब सब का कॉंभीनेशन एक साथ बता देता हूं टोटल कॉंब्यूडेशन पहली बात टोटल कॉंब्यूडेशन कोई सबसे इंपोर्टेंट बात है आप हेडवाइज सेग्रीगेशन करना आपको आता और वह ताव आता जो आपकी हेड़ की इंकम बेस्ट है अपने बढ़िया तरीके से पड़ेवे है और मैं यह उम्मीद करता हूँ कि अभी तक आपके हेड़ बढ़िया तरीके से हो गए है आप बहुत सारे लोगों ने ध्यान भी दिया है एक हाद नालाक था ठीक है तो अगर अपने को कहा है टैक्सेशन ऑफ इंडिविज्वल इच है तो टोटल इंकम आपको जो कंप्यूट करनी है वो इंडिविज्वल की करनी है अब उसमें जनरली क्या दिया रहता एक इंजान है जो सालरीड है उसके पास कैपिटल एसेड भी है उसने वह बेचा कैपिटल गेन मिक्स हो जाएगा और उसके एक हो करनी है तो सालरी हाउस प्रॉपर्टी क्यापिटल के इंकम का मिक्सर या फिर पीज़ी दीपक्सर और यह इशेग और रहली इंकम हो इसकी हो सकती है उस का एक को अधर सकता है फुन सकता है पार्टनरी फीर मुल मिल रहे है। उसको मिल रहे है उसको डूर्ट कि इसको पार्टनर दिडुक्र जमः फरम को डम्ला तो मड़र और फ़रम को डिरॉक्षन नहीं मिला तो पाट्नर को डम्ले रहता अब फरम को डिडुक्षन मिलता है मतलब देखो मैं अगर निडि वाल हूं किसी शेर फॉरम में और वाय से मड़ी तो मेरा रेमिनेरेशन कितना टेक्सेबल होंगा इसके लिए आपको निकालना पड़ेंगा section 40 B कि फर्म को कितना डिडेक्शन मिलेवा है तो देड लाग मिर को मिला उसमें से फर्म को एक लाग का डिडेक्शन मिल गया तो 50,000 का मिर को डेक्सेबल टीक है ना सालरी by firm is taxable as business income taxable to the extent they are allowed as deduction to the firm पहला और दूसरा दूसरा interest on capital section 40 B 12% के उपर फर्म को डिडेक्टिबल नहीं है 12% तक फर्म को डिडेक्शन मिलता उसके उपर का नहीं मिलता मतलब मेर को 12% तक taxable रहेगा 12% के उपर का taxable नहीं रहेगा फिर मेरे को मिल सकता firm में का जो profit है वो वो तो मेरे हातों में exempt रहता section 10-2 वो मेरे हातों में exempt रहता क्योंकि उस पर firm tax भर चुकी है ठीक है उसके बाद मेरे को मिल सकता as a member of HOF family business में से तो सार पहली बात जो share of profit मेरा हूफ से उस पर हूफ ने tax भर दिया वो मेरे हातों में exempt रहता बरोबर share of income of HOF exempt in the hands of member क्योंकि उस पर हूफ ने tax भर दिया दूजरा impartible state अगर है हूफ की अगर impartible state है मतलब वो state जो legally divide नहीं हो सकती तो उसके tax किसको लगता elder brother को जो भी elder son है उसको tax लगता यह मैं आपको clubbing में बता चुआ हूँ क्योंकि वो dimmed owner माना जाता और self acquired property अगर है जिसको मैंने हुएफ में property convert किया तो वो provision में clubbing लगता अरहाओ की नहीं है और सर्व पार्टिशन के पहले तो पूरी की पूरी क्लब होती पार्टिशन के बाद में मेरी मेरे बीवी की मेरे माइनर बच्चे की income मेरे हाथ में taxable रहती बरोबर यह हूएफ फिर दूसरे रोगों की income भी तो club होती है अगर एसेट ट्रांसफर नहीं किया और इंकम ट्रांसफर किया section 60 अगर एसेट ट्रांसफर किया रीवो केबल तो section 61 आता है बरोबर income rising to transfer from revocable transfer section 61 section 60 फिर spouse बीवी की income remuneration एक remuneration वाला tax होता वो concern से जिसमें मेरा substantial interest है तो मेरे हातों में क्लब हो जाएंगा दूसरा मैंने स्पाउस को कोई एसेट ट्रांसफर किया for inadequate consideration तो वह भी मेरे को taxable होंगा बट अगर यह एसेट हाउस प्रॉपर्टी रही तो मेरे को clubbing वाली प्रोविजन नहीं लगेंगी क्योंकि मैं उसका dean donor वाना जाओंगा क्लब होंगी आपके हाथों में और जब यह क्लब होंगी तो याद रखना section 10 32 का एक्जम्शन है 15 सेक्शन के नाम के साथ और उसके बाद वह एसेट जो मैंने ट्रांसफर किया third party को अपने बीवी के लिए या बहु के benefit के लिए तो वह भी income मेरे हाथों में खलब हो जाएंगी यह individual के income रहती इतनी इंकम individual की हो सकती यहां खतम हो गया के competition हाओ यहां खतम हो गया पर खतम नहीं हुआ सुनो यह profit and loss यह मैं हमेशा बताता हूँ सबको एक बार वापस से बता रहा हूँ यह क्या है बड़ा credit यह है debit मतलब यह है भीया income यह है expenses वाव इसमें रहती एक दो तीन चार पाथ छेस साथ आठ नौ दस ऐसे expenses दिये दोनों की total match हो रही है बरबर अब आपको total competition निकालना है किसी आदमी का तो आप क्या करेंगी सर पहले तो head wise income निकालेंगे है ठीक है ना सबसे पहले शुरुवात करेंगे salary है क्या पुझे सर salary है नहीं सालरी नहीं है इसमें क्योंकि PGBP है जालरी वाले का profit and loss निकलता क्या nonsense हो सर अरे यार profit and loss कभी salary अरी वाले का बना दे आपने सुना क्या नहीं वह तो form 16 form 16 ने भी खेलते हैं भावनाव में आ गया था मैं ठीक है कि अब यह आपको दिया है तो आप क्या करेंगे सर पीजी बीपी की इंकम निकालेंगे उसकी कि यहां से net profit होंगा यहां पर कुछ फिगर होंगा यह फिगर से जालू करेंगे यह net profit इसमें कि यह net profit कुछ है इसमें आड करेंगे वह खर्चे जिनका deduction मिलना नहीं चाहिए था पर आपने लिया तो यहां पर जो जो expenses है न उसमें से देखेंगे कि कौन से कौन से खर्चों का deduction नहीं मिलता पर आपने लिया है अब यहां पर रहता एक depreciation वाला point depreciation as per books of account deduction मिलता क्या है नहीं as per income tax act मिलता तो depreciation books वाला add करेंगे और less करेंगे वह जो income tax act के इसाप से मतलब आपको उसका depreciation भी निकालना पड़ेगा अगर आप से थोड़ा दया आ गई तो depreciation as per income tax act directly दे दिया रहेगा नहीं तो आपको asset डियेंगे दिये रहेंगे चुन चुन के सबका depreciation निकालना चुन चुन के पोड़ना मत किसी को बरा बुरा लगता आसेट को बुरा लगता तो एक्जाम में बुरा लगता और फिर मार्क काटे फिर अप फेल होते तो आपको बुरा लगता तो बुरा लगना इच्छे ठीके ना एक एक आसे धान रगना राइटा मारना ट टैक्स पेड टैक्स 30,000 रुपए नीचे दिया रहे था कि उपर जो टैक्स बोला है न 30,000 उसमें से हमने सिर्फ 20,000 पे किया इसका मतलब क्या बचा हुआ 10,000 माइनस नहीं करना चाहिए था as per section 43B आपने किया आप करेंगे add बराबर फिर एक और point लिखा रहे था कि एक expenditure था जिसका deduction लेना चाहिए था बट हमने profit and loss में नहीं लिया ऐसा खर्चा जिसका deduction होना चाहिए था नहीं लिया मतलब minus करना डिड़क्शन मतलब minus करना फिक है ना minus हुआ नहीं किया तो अब आपन less कर देंगे तो आप को क्या-क्या add क्या करूंगे आप सारी वो expenditures जो deductible नहीं थ यह थे बड़ आपने minus किये गलत कर दिया वापस add कर दूंग अब जो minus करना चाहिए था आपने नहीं क्या minus करो अब यहां पे कुछ incomes दी भी है यहां एक दिया है dividend यहां दिया है winning from lottery यहां दिया है interest अब यह interest को consider करने के वाद यह net profit आया अपना तो इसका मतलब क्या है यह net profit में यह income included है यह added है पर यह PGPP में आतीच नहीं तो ऐसी income जो net profit में included है which are credited to profit and loss बट जो PGPP में taxable नहीं है उनको करेंगे आप minus less और इसमें कोई ऐसी income है जो PGPP में आनी चाहिए थी बट आपने नहीं लाए वो कहा दिया रहेंगा नीचे interest on income tax refund was not considered since income tax is not allowed as reduction अईसा लिख्के रहता एक दम देते बराबर अरे हो बराबर income tax का तो reduction नहीं मिलता तो interest on income tax तो होता इछ नहीं अरे अगर यहाँ पे सुनो यह आड़ कर देंगे वो income जो add होनी include होनी चैएथी वर आपने include नहीं किया बराबर यहाँ पर दिया रहे था refund income tax refund यह income tax refund taxable है क्या नहीं तुमने यहाँ पर include किया तो आप करूँगे यहाँ से less income tax refund परावर यहां और क्या लेस करूंगे सर आप और लेस करूंगे साल casual incomes यहां और आप लेस करूंगे interest on securities परावर यहां और आप जो जो incomes है अब फिर अपन क्या करते मालू है क्या यह अपन ने कर लिया ना फिर जब आप दूसरे यहां तो कर लेते मैं बूलता ना बच्चों को तो सब्धाइब प्जीवीप में से माइनस किया पर आप आएफोस में डाल दिया कि अरे भाई यह अब फिजीवीप में बोलता ऐसा करके बताता मैं हमेशा तो यहां तो याद रहता फिर आएफोस में जाते ना इंकम टेक्स रिफंड इंकम बता देते आरे भाई यह इंकम इच नहीं है मतलब इसको कुछी हेड में लेना इच नहीं है सर पर कही तो लेना पड़ेंगा ना क्या ज़रूरी थोड़ी है वह आती च नहीं है वह इच नहीं कुछ उसका वजूद ही निया का यह को घुसाड बुक में है और 35 क्वेशन आएंगे जोर वाले उनको सॉल करेंगे सर कप करेंगे सॉल ऐसा नहीं बोल रहा कि काम धंदे छोड़ दो यह करो ऐसे मत करना लोग यह करते अब तो बोले टोटल कंप्यूडेशन के पूरे क्वेशन सॉल करूंगा बोले 14 में से तो 14 इस बार त और तुमने रेसिडेंशल स्टेटर्स देड़ घंटा पढ़ाया तुमने बोला था कि इसमें से चार मार का पक्का आएंगा और सही में तुमने जो क्वेशन बोला ना वो चाया फिर क्या तुम नहीं देखे जैसे बीड़ गए उस पर और वो क्वेशन था ट्रिकी तुमने उसमें कर दी अपने 40 मिनिट बरबाद और वो क्वेशन तो तुमको आना ही नहीं था क्योंकि वो क्वेशन ही फाडू था फिर क्या करना फर पर आपने बोला था कि अब सौ में से चालीस नहीं अब 96 में से 36 लाने है चालीस तो आपके पकेश है सर हम कैसे छोडते हमारा दिल अरे कुछ दिल नहीं दुखता अब ना असा भावनाओं में नहीं जूड़ना देखो शौम आख का पीपर है 180 घंटे का टाइम है 1.8 1.8 180 मिनिट का टाइम है ना एक सोसी घंटे आओ नहीं है भावनाओं नहीं समझ ना मेरी भावनाओं समझो अपनी इमत दिखाओ ठीक हाँ तो 1.8 मिनिट पर मार्क के लिए है मतलब एक मार्क के लिए समझ लो दो मिनिट भी पकड़ लो आप 90 मार्क का पीपर आप्ट कर र कोशन साथ मिनिट में ध्यान में आ रहा कि यो कुशन नहीं जम रहा छोड़ दो उसको सर हमने पीजी बीपी के 25 कुश्चन जाल किये थे सर सो किये ते अरे 500 भी किये नहीं तो मत करो नहीं तो क्या होता यह आप सब के साथ होता कि अपन देड़ घंटा बैट ते जेड़ घ बताते इछ नहीं अपन वो बाते बताते जो वच्चे मेरे को आके बोलते कि सर यह मेरे साथ यह दिक्कत हुए यह नहीं करने का किसी क्वेश्चन किसी पर्टिकुलर टॉपिक किसी पर्टिकुलर कंसेप्ट से डू नॉट गेट इमोशनली अटाज़ड किया होंगा उसको 3 बार फरक नहीं बढ़ता नहीं जम रहा ना छोड़ दो आगे चलो दूसरी बार question में जो sequence होते है वो 6 questions all करने है आपको तो best of 6 नहीं होते first of 6 होते है you know this I guess 1 2 3 4 5 और seven पे आये और छटवा आदा सॉल करके छोड़ दिया तो पहले 6 के मार गिने जाते there is no best of 6 there is first of 6 से कूछ साथ करे सिक्वन्स इंपोर्टन नहीं है आप पहले क्वेश्चन सेवन करो चलता है आप पहले क्वेश्चन फाइल चलता वह पहले 15 मिनिट में टाइम 거지 invest करना राधर देन वहां पे लिखने का। और इसका answer यो नो में पहले question कर लिया बढ़िया समझो उसको time लग गया पहले question कर लिया हो गया फिर हमको ध्याण में आता अरे अब क्या करना है आगे यह यह नहीं करना पेपर के अंदर पहले 15 a minit में planning करना है in नहीं करना और इसलिए बोलते वो कि भई आप पेंसिल मत उठाओ क्यों उनको क्या फरक पड़ता है यह एक्चुली किसी की सोची भी साजिश है ना ऐसा नहीं कि वे सोची भी स्टाटेजी है पहले 12 मिनिट में आपने अपना क्या करना है यह पूरा स्टाटेजी बना लेना ह क्या करते रॉधर देन पूरे 100 मार्क स्टाटेजी मनाने से एच्छा है आप 10 मार्क का क्विस्टन चॉल और प्र ठवचिन को करते आंसर में तो लिखी नहीं सकते अन्सर में तो पड़ता ही पूरा तो उससे बेटर है आप स्टाटेजी पूरी डिवास कर लो अपनी कि मेरे को क्या-क्या करना है अब इत्ता मैं बोल सकता उसके बाद आपकी मर्जी है अब टोटल इंकम में एक और आता अल्टरनेट मिनिमम टैक्स यह अमेंडमेंट है अल्टरनेट मिनिमम टैक्स स्कीम क्या है AMT का सर किसको लगता AMT पहली बात किसको है AMT कमपनी को नहीं है क्योंकि कमपनी को मैट लगता मिनिमम अल्टरनेट टैक्स अल्टरनेट मिनिमम टैक्स किसको लगता कमपनी को छोड़ के अल्टरनेट मिनिमम टैक्स किसको लगता एनी परसन एकसेप्ट कमपनी एनी परसन किसी भी इंसान को who has claimed profit link deduction जिसने profit link deduction claim किये है जिसने profit link deduction claim किये है under chapter 6A except ATP वाला मतलब cooperative society को नहीं लगता ATP के deductions cooperative society को मिलते income from cooperative society ठीक है न तो हर इंसान except company except cooperative society जिनों ने profit link deduction claim किया है उनको AMT लगता ठीक है 10AA, 103580 3580 क्या रहता profit link deductions है directly deduction मिलता 3580, 10AA अब देखो यहाँ पर क्या लिखाए PC note profit link deductions provided intersection 80IA से लेके तो 80IE तक JJA JJA डबल जय डबल ए नहीं है JJA है ATLA, ATP and ATPA are relevant for CA final exams for CA inter students discussion of AMT is limited with respect to discussion under section 10AA 35AD और ATEE डबल जय डबल ए QQB, RRB only यह सारे profit link आप समझते हो income mark, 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 export profit, tendably, बराबर तो आपका इतना ही आपका इतना ही कार्यक्रम है अब क्या बोलता scheme of AMT क्या है अब देखो basically यह AMT क्यों रहता समझो मेरा total income है मेरा gross total income है बिटा 45 lakhs का ठीक है? और एक 80IB का deduction मिलता मेरे को final में है समझ लो deduction मिलता मेरे को 80IB का deduction मिल रहा है 25 lakhs का कितने का? 25 lakhs का मतलब मेरा total income कितना है? 20 lakhs पराबर ना? अरे हो कि नहीं? अब 20 lakhs पर निकालो आप tax निकालो बग किसे 10 lakhs पर? अरे पहले 10 lakhs पर 1,12,500 और अगले 10 lakhs पर 3 lakhs टोटल कितना हो गया? 4,12,500 पराबर 4,12,500 4 परसेंट कर लो प्लस 4 परसेंट 4,29,000 बरोबर यह normal provision यह कौनसा tax है? नॉर्मल वाला tax यह कौनसा tax है? नॉर्मल वाला tax अब AMT का provision बोलता कि अगर आपका जो normal tax है वो adjusted gross total income के 18.5% से कम है क्या बोलता? अगर आपका normal tax adjusted gross total income के 18.5% से कम है तो adjusted gross total income आपकी income मानी जाएंगी और उसका साड़े अठ्रा टक्का आपको tax भरना पड़ेगा सर आड़ेसिफ ग्रॉस टोटल इंकम मतलब क्या? अरे ये डिड़क्शन के पहले की इंकम तो 45 लाक्स का 18.5% कितना होता? आथ लाक 32,500 मैं एक दम रफ फिगर ले रह हूँ ठीक है न? इसका फिई आपको बुक में मील जाएंगा ये 8832 पान्चों का दो आपको इतना tax भरना पड़ेगा अफसर हमने ज्यादा का भर दिया औविद्या 29 भरना था income tax के इसाब से हमने भरा 832 500 प्लस 4% तो बोलते ठीक है ना रो मत जो ज्यादा का भरा ना आपने वो आपको credit मिल जाएगा ज्यादा का भरा ना आपने वो आपको मिल जाएगा tax credit और यह credit को आप एड़ेस्ट कर सकोंगे वो साल जब आपकी normal income normal tax amt tax से जादा है normal tax amt से जादा है ठीक है एक और लेता हूँ वापस यह भी आपको बस एक rough idea दे रहा था अब दीखो क्या बोलता if regular tax payable by a person for a previous year regular tax is less than amt तो आपको adjusted total income shall be deemed to be total income of the person मैंने यह बोला था अगर normal tax 18.5% of adjusted tax से कम है normal tax amt से कम है देखो normal tax मतलब क्या दो figures दैन में रखो ठीक है एक normal tax मतलब अपन अपने income tax के साब से निकल देखा amt मतलब क्या 18.5% amt मतलब क्या 18.5% of your gross total नहीं of your adjusted total income बराबर amt मतलब क्या आपका adjusted total income का 18.5% बराबर अगर आपका normal tax amt से कम है तो आपको amt भरना पड़ता amt भरना पड़ता मतलब जो आपकी adjusted total income है उसको आपकी income माना जाएगा और आपको amt भरना पड़ेगा clear है देखो क्या बोलता if regular tax normal tax is less than amt तो आपको adjusted total income बराबर ना अगर आपका normal tax amt से कम है तो आपको amt भरना पड़ता amt कैसे आता adjusted total income का साड़े अठरा टक क्लियर है और यह प्रोविजन किसको लगती एनी परसन अधर दैन कंपनी अधर दैन कॉपरेटी सोसाइटी जो profit link deductions ले रहे है अपने सी एंटर के लिए profit link deductions कौन से काम करें टेन डबल ए थर्टी फाइव एडी एटी जबल जबल डबल ए क्यूक्यू भी आरार भी पाच लिर है सर यह तुमने घर पर आया गया नहीं यह institute ने लिखा है कट कि इंस्टिउट ने लिखा है मैं ने लिखा न है मैं एक्सेप्शन एमटी लगता नहीं कब नहीं लगता अगर आप इंडिविज्वल हो अगर आप हुए और आप एओप इंटोड नॉट ऑट नोट यह को उड़ा दो अगर आप एग्पी हो अगर आपका adjusted total income 20 लाग के नीचे है तो आपको AMT नहीं लगता हूँ आपको AMT नहीं लगता भाया clear है तो मतलब क्या आपका adjusted total income 20 लाग के उपर मनाच है तब जाके AMT लगता हूँ पराबर adjusted total income मतलब क्या total income as computed normally धाधा वाला उसमें add कर दो deduction कौन से 10 AA के profit link deductions कौन से chapter 6A वाले अपने कौन से double J AA 2QB, RRB और 35 AD का deduction add करना बट अगर 35 AD का deduction नहीं लेता तो depreciation मिलता था न तो depreciation minus करने के बादवाला add करना, समझो मैंने 100 lakhs का 35 AD में deduction लिया था दो साल पहले और ये साल मेरे को AMT applicable हो गया तो मैं कितना add करूंगा, 100 lakhs में से 10% कम, 10% कम clear है पक्ता अब जो ज़्यादा का भरा तो tax credit मिलता और उसको आप set off कर सकते अगले 15 साल में, ठीक है तो अभी ये किसमें पर question करते है तरी आपका है total income gross total income है आपका 50 lakh और आपको profit link deduction मिलेवा है कितना 20 lakh, मतलब आपका क्या आ गया total income, normal वाला कितना आ गया 30 lakhs, अरे बरोबर ना तो आप 30 lakhs पर tax निकालो, share हो मेरे एक लाग, अए उरली निकालो रहे, गरीब हो, ऐसे मत करो उपर के 20 lakhs पे 30 lakh, 6 lakh 6 lakh और एक, 7 lakh 12500 7 lakh 500 प्लस 4%, 7 lakh 41,000, बरोबर अदे उपर के 20 lakh का 30% मतलब 6 lakh और 1 lakh 12 7 lakh 12500 प्लस 4%, बरावर ये कौनचा टैक्स हो गया normal tax, बरावर अब आपका adjusted total income, कितना रहेंगा normal income, प्लस ये deduction 20 lakh, मान के चलो ये 10 double A का deduction है 10 double A का deduction है, तो क्या होगे मेरा adjusted total income, पचास लाग पचास लाग का 18.5% 50 lakhs into 18.5% प्लस 4% या 4% इसको रहन दो अभी अपन वो 4% लेते ही नहीं, कितना है 7,12,500, ये कितना है 9 lakh 9,25 normal tax से AMT जादा है न, तो ये माना जाएंगा कि adjusted total income आपकी income है और ये income का 18.5% आपको भरना पड़ेंगा मतलब simple है, आपको ये 9,25 भरना पड़ेगा, बरावर अब ये 9,25 आपने भरा कितना जादा का भदली है 9,25,000 माइनस 7,12,500 2,12,500 का आपको मिल जाएंगा tax credit और ये tax credit आप 15 साल तक adjust कर सकते, adjust कप करेंगे जब आपका normal income adjusted total income से जादा रहेगा, सर कैसे रहेंगा बताता हूँ next year की बात मेरा gross total income है 60,00,000 मेरे को profit link deduction मिलेवा है 10,00,000 का तो मेरा total income कितना है शेरो 50,00,000 पराबर और मेरा adjusted total income कितना है ये पहला 50,00,000 पे tax निकालो 40,00,000 पे 3% और तरीक बारा एक बारा लाक और एक लाक 12,500 तेरा लाक बारा अजार पान सो adjusted total income कितना 50,00,000 प्लस 10,00,000 60,00,000 का 18.5% करो 60,00,000 का 18.5% कितना 11,00,000 10,000 अब आपका क्या है नॉर्मल टैक्स ज्यादा है तो आप भरेंगे क्या नॉर्मल टैक्स और ये नॉर्मल टैक्स भरते वक्ट ये जो क्रेडिट आपके बास बढ़ा है न 2,12,500 वो माइनस कर देंगे आप वो आप कर देंगे माइनस मतलब बच्चा हुआ 13,12 में से 2,12 गया 11,00,000 आपको भरना पड़ेगा इसको बलते है सेट आफ ओफ क्रेडिट मतलब ये बेसिकली क्यों है कि आप जादा ही डिड़क्शन ले ले रहे और उसके वैसे आपकी नॉर्मल इंकम भोतीच कम आ जारी और आप टैक्स पेड़ेबल आपका आजारा कम तो बले नहीं नहीं मिनीमम अठरा परसेंट भरना पड़ता ठीक है अब बता दो आपको अगर आपका एवरेज रेट ऑफ्टैक्स अट्रा परसेंट अठरा पोइन पाच परसेंट ज्यादा है इसाँ आपको नहीं बढ़ना ही जाना चौड़ो कुछ नहीं बोल रहा है मजा कर रहा का मैं जा करना है मैं आपको वाकी बता था एक शॉट में देखना की एमटी लगता की नहीं लगता ठीक है फिर मेरे को समझाना पड़ता है रहो मैं उसमें परेशान हो जाता है एक्सेस ओफ एमटी पेड़ और रेगुलर टैक्स अंडर प्रोविजिन्स सच टैक्स क्रेडिट चाल भी कैरीट फोरवर्ड अंजट ओप अगेंस टाश पेवलिन लाटर यह तुद रिट ठीक है कित्ता जित्ता ज्यादा आगा है जोबन नहीं किया बैलेंस टैक्स क्रेडि आपके 20,00,00,00 से काम है इसका मतरब क्या देखो यह साल मेरी अट्जेस्टेट डूटल इंकम 20,00,00 से जादा थी तो मेरे को एम्टी लगा और मेरे को एम्टी पे टैक्स भी पे एक करना पड़ा है तो ज्यादा का टैक्स पे किया मैरे को मिल जातए क्रेडिट अब मेरे अ गुवरना है तो पिछले साल का credit यूज़ कर सकता क्या हूँ है तुमको अम्टी की प्रोविज़न इस नहीं लगती इस साल फरक नहीं परता credit यूज कर सकते है यह लिखा है tax credit allowable even if adjusted total income is less than 20 lakhs in the year of set-off if assessi has not claimed any deduction and adjusted total income 20 lakhs से कम है such assessi would still be allowed to set-off his brought forward amt credit in that year पराबर clear है पक्का एकदम क्रिश्नल क्ला है कुछ नहीं है चिलर है एमट किसको लगता कंपनी के अलावा कोपरेटी सोसाइडी के अलावा बाकी लोगों को जिनका adjusted total income 20 lakhs से जादा है बराबर एक बात दूसरी बात अगर आपका नॉर्मल टैक्स एमटी से कम है तो आपको एमटी भरना बढ़ेंगा और जो ज्यादा का एमटी आपने भरा वो क्रेडिट रहेगा और यह क्रेडिट को आप आजस्स करोंगे कब जब आपका नॉर्मल टैक्स एमटी से ज्यादा है तो और अगर हमारा नॉर्मल टैक्स एमटी से ज्यादा नहीं है जो साल हम टैक्स क्रेडिट करना चाहते हैं वह साल हमारा को अगर एमटी की प्रोविजन लगती नहीं क्यूंकि हमारा आजस्टे टोटल इंकम बीस दाख से कम है तो सेट अप जमता क्या हाओ सेट अप जमता क्लियर है ओके यह हो गया खतम आपका एमटी